Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. Students, today in this video we are going to start the very first chapter of class 4th EVS, which is going to school. अब नाम से ही आपको क्लियर होगा कि चैप्टर में आपको स्कूल बच्चे किस तरीके से जा रहे हैं, कुछ पिक्चर्स भी यहाँ पर आपको दी हुई है, वो बताया गया है। अब अगर मैं जिस्ट बताऊं चैप्टर की तो आप जानते हैं इंडिया जोग्राफिकली एक एक्सट्रीमली डाइवर्स कंट्री है। कैसे? इंडिया में कहीं आप देखेंगे डेजर्ट्स हैं जहाँ पर कि सैंड्स, सैंड आपको बहुत देखने को मिलेगी, रेत ही रेत है हर जगह। कहीं पर प्लेन एरिया है, कहीं माउंटेन्स हैं, हिल्स हैं, पहाड़ियाँ हैं, कहीं पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है, कहीं प्लेटूज़ हैं, है ना। तो ऐसी जगहों पे बच्चे स्कूल कैसे जाते हैं उसके बारे में ये चैप्टर है आपका। कौन सी परेशानियां उनको होती है, किस तरीके से उन्होंने अरेंजमेंट्स किए हैं, कौन से मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन वो यूज़ करते हैं, this the chapter is all about. तो डिटेल में तो हम अभी पढ़ ही लेंगे। खैर अभी स्टार्ट करते हैं। अगर कोई भी बच्चा न्यू है चैनल पर तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे कि नेक्स्ट टाइम जो वीडियो आपकी आए वो मिस ना हो। Okay okay so chapter one, going to school. Let us meet some children and see how they reach school. कुछ बच्चों से मिलते हैं और देखते हैं कि वो बच्चे स्कूल कैसे जाते हैं। ट्राई these, पहले आपको एक एक्टिविटी दी हुई है यहाँ पर, ये आपको ट्राई करनी है। कलेक्ट सम ब्रिक्स, कुछ ब्रिक्स ईंटें इकट्ठा करिए। Lay them on the ground in a line as shown in the picture. जैसे पिक्चर में दिखाया हुआ है यहाँ पर, एक यहाँ पर थोड़ा लेफ्ट में एक, then इसके सामने, इस तरीके से उनको आपको अरेंज करना है। ट्राई वॉकिंग ऑन देम, उन पर वॉक करने की कोशिश करिए। वॉज it easy, क्या ये आसान था वॉक करना? यस, ऑब्वियसली आप कई बार आपने किया भी होगा, जब बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो बीच में प्लेस कर दी जाती है ब्रिक्स को, जिससे कि आप आसानी से कीचड़ जो है उसको क्रॉस कर सके। नेक्स्ट सेकेंड एक्टिविटी है make a small bridge by tying four और फाइव बैम्बू पोल्स टुगेदर। टाई करिए, बांध के चार पांच बैम्बू के जो बांस के जो पोल्स होते हैं उनको एक साथ बांधिए और एक छोटा सा ब्रिज बनाइए। Ask your teacher to help you, आप अपनी टीचर की हेल्प भी ले सकते हैं। Now walk on your bridge, अब उस ब्रिज पर वॉक करिए। How did you feel, आप कैसा फील करते हैं? अगर आप उस ब्रिज पे अगर आप ब्रिज पे चलते हैं तो you will feel scared, आपको थोड़ा डर लगेगा। Did you fall down, हो सकता है कोई बच्चा उससे गिर भी जाए, तो यस और नो। अगर आप if you fall down fell down, अगर आप गिरे हैं तो आप यस लिखेंगे, otherwise no. If you walk like this in sorry this a few times, अगर आप ऐसे ही कुछ कई बार चले बैम्बू ब्रिज के ऊपर, you will start finding it easy, तो आपको धीरे धीरे वो आसान लगने लगेगा। Do you think it would be easier to walk on this bridge barefoot और विद शूज़ और स्लिपर्स? आपको क्या लगता है अगर आप इस ब्रिज पे चलना चाहते हैं तो आप बेयर फुट चलेंगे तब ज़्यादा ईजी रहेगा, या फिर शूज़ या स्लिपर्स पहन के वॉक करेंगे तब ज़्यादा ईजी रहेगा? वाई? तो होता यूँ है कि जब आप बेयरफुट चलते हैं तब जो ग्रिप है वो ज़्यादा बेटर बनती है आपके टोज़ की। That is why I think easier जो होगा वो बेयरफुट ज़्यादा ईजियर होगा। I think it would be easier to walk on the bridge barefoot.
बेयरफुट चलना बिना कुछ पहने पैरों में, वो ज़्यादा ईजी रहेगा, because कारण ये है कि toes gives a better grip. Slipper से, शूज़ से उतनी अच्छी ग्रिप नहीं बनती है इन पे। ओके, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए, ये तो आपकी एक्टिविटी हो गई। यहाँ पर आपको एक स्टोरी दी हुई है बैम्बू ब्रिज की, एंड this, इस चैप्टर में जितनी भी चीज़ें आपको बॉक्स में दी हुई है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ यही इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में आपको ये तो नहीं आएगा, ये एक्टिविटी ज़रूर अच्छी है समझने के लिए, बट अगर आपको लर्न करना है, चैप्टर को रिवाइज करना है, तो ये बॉक्स की इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है। बैम्बू ब्रिज कहाँ पर पाए जाते हैं? आसाम में। Okay, it rains so much where we live. जहाँ पर हम रहते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है। हमें एक चीज़ तो पता लगी कि आसाम जो स्टेट है, नॉर्थ इंडियन स्टेट है आपका, मैं आपको मैप में भी दिखा दूंगी ये स्टेट जब हम इसकी वर्कशीट करेंगे। तो यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है। Sometimes after the rain there is knee high water everywhere. कई बार बारिश के बाद घुटनों तक पानी आ जाता है, इतना पानी भर जाता है। But that does not stop us from getting to school. लेकिन इससे हम स्कूल जाना बंद नहीं करते। होता क्या है, आसाम, मेघालय, अगर आपने सुना हो यहाँ पर बहुत ज़्यादा बारिश होती है, आप कितने दिन स्कूल नहीं जाएंगे, क्योंकि ये तो मेघालय, माउसिनराम तो ऐसी जगह है जहाँ पर रोज़ ही बारिश होगी। अगर आप बारिश की वजह से छुट्टी लेंगे तो फिर तो आप कभी जा ही नहीं पाएंगे। तो इसका कुछ सोल्यूशन ढूंढना पड़ेगा। बच्चे बारिश की वजह से रुक नहीं सकते। We hold our books in one hand. हम एक हाथ में बुक्स लेते हैं अपनी, जैसे कि आपको यहाँ पर पिक्चर में दिख भी रहा होगा, ये देखिए इस बच्चे ने पकड़ी हुई है books. And bamboo with the other, और दूसरे हाथ में ये एक बैम्बू पकड़ते, बैम्बू पकड़ते हैं दूसरे हाथ से। देखिए बैम्बू ब्रिज का ये जो बैम्बू है। Okay, we quickly cross the bamboo and rope bridge to reach school. हम जल्दी से क्रॉस करते हैं, बैम्बू रोप से ये ब्रिज बना होता है, कुछ बांस से और कुछ रस्सियों से। बांस को रस्सियों से बांधा हुआ होता है। देखिए इस तरीके से ब्रिज बनाया जाता है, नीचे क्योंकि पानी भरा हुआ है ताकि बच्चे आसानी से इसको क्रॉस कर सकें। ओके, और ये कहाँ पर मिलता है bamboo bridge? You can find it in Assam. Okay, next is the trolley. Trolley क्या है और कहाँ पर मिलती है? सबसे पहले जहाँ पर ये पाई जाती है ये है Ladakh. Every day we have to cross the river to get to school. Ladakh में रिवर है जो कि बच्चों को क्रॉस करनी पड़ती है स्कूल जाने के लिए। बीच में ये देखिए, the river is wide and deep. अब रिवर जो है बहुत चौड़ी भी है और बहुत गहरी भी है। There is a strong iron rope across the river. River के अक्रॉस मतलब एक बैंक से दूसरे बैंक पर, एक किनारे से दूसरे किनारे तक एक बहुत ही मजबूत आयरन की, लोहे की एक रस्सी इस तरीके से बांध दी गई है। On both the side it is tied, it is tied tightly with the strong trees और रॉक। दो, दोनों तरफ ये या तो पेड़ों से बहुत स्ट्रांगली बांधी गई है ताकि गिरे ना, या फिर पत्थरों से इसको बांध दिया जाता है। There is a trolley, an open box made of wood. Trolley होता क्या है? ट्रॉली, आप जो भी जैसे भी इसको प्रोनाउंस करना चाहे, ये लकड़ी का एक खुला हुआ बॉक्स होता है ऐसे। चलिए जूम करके आपको दिखा देते हैं। देखिए ये है ट्रॉली।
Okay, ये एक बॉक्स होता है लकड़ी का, अटैच विद द रोप, जो कि रोप से, रस्सी से इस तरीके से अटैच कर दिया जाता है। रस्सियाँ किसकी होती है? लोहे की, आयरन रोप्स होती है। Four और five of us sit in the trolley. Trolley में चार या पांच बच्चे एक साथ बैठ सकते हैं। अब pulley help the trolley to move across the rope. एक पुले होती है, यहाँ पर देखिए ये पुले है, जिसे आप हिंदी में घिरनी भी कहते हैं, क्योंकि ये गोल गोल घूमती है, इसके ऊपर रस्सी होती है, गोल गोल घूमेगी और जो ट्रॉली है वो आगे की तरफ चलेगी। तो ट्रॉली की जो रस्सी है उसको एक पुले से अटैच कर दिया जाता है। We reach the other side of the river in short time, और बहुत ही कम टाइम में हम दूसरी साइड पहुंच जाते हैं रिवर के। बच्चे दूसरी तरफ रहते हैं, स्कूल दूसरी तरफ है, बीच में आ गई है नदी। अब रिवर या क्रॉस, या तो आप ब्रिज बना सकते हैं, या फिर ये एक अच्छा ऑप्शन है कि उन्होंने क्या कर दिया, ट्रॉली यहाँ पर अटैच कर दिया इससे, पुले से, जो कि बच्चों को एक से दूसरी जगह पे ले जाती है। बहुत सारी होंगी यहाँ पर, क्योंकि कई लोगों को क्रॉस करनी पड़, क्रॉस करना पड़ता होगा इसको। ओके, let us do. अब आपके लिए एक एक्सरसाइज है। ऑब्जर्व पिक्चर वन एंड टू। इस पिक्चर को और इस पिक्चर को ऑब्जर्व करिए। In the picture children are pulling the bucket from the well. पहली पिक्चर में बच्चा जो है वेल से बकेट को पुल कर रहा है, खींच के निकाल रहा है। Can you tell the difference in both the pictures? क्या आपको दोनों पिक्चर्स में कुछ डिफरेंस दिखाई दे रहा है? सेकेंड पिक्चर में अगर आप देखें तो बच्चा जो है वो डायरेक्ट पुल नहीं कर रहा, यहाँ पर उसने एक पुले लगा लिया है। पुले जो है, जैसा कि मैंने कहा, ये गोल गोल घूमता है और इससे जो बकेट है उसको खींचना थोड़ा आसान रहेगा। रस्सी को पुले के ऊपर यहाँ पे लगा दिया जाता है, ये स्लिपरी होता है, आप यहाँ से खींचेंगे तो ये गोल गोल घूमेगा और जो आपकी बकेट है वो ईजिली आप उसको पुल कर सकते हैं ऊपर। ओके, तो डिफरेंस क्या है इन पिक्चर टू, इसका आंसर आप लिखेंगे in picture second the child is using a pulley. बच्चा जो है वो एक पुले को यूज कर रहा है वाटर को फेच करने के लिए। Okay, can you tell the, okay this we have done. Which would be easier, कौन सा ज़्यादा आसान होगा, यूजिंग द पुले और नॉट, और not using it to lift things. Pulley को यूज़ करना ज़्यादा आसान है या फिर नहीं? तो पुले को यूज़ करने से जो चीज़ें हैं आपकी उनको आप इजीली पुल कर सकते हैं रादर देन कि आप डायरेक्ट उसको पुल करें। तो ईजी कौन सा होगा? Using pulley. Okay, look around you, आप अपने चारों तरफ देखिए। Where all do you see the use of pulley? Pulley का यूज़ और कहाँ कहाँ पर आपने देखा है? तो अगर आपने कभी कोई बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट होती हुई देखी हो, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स जो होती हैं, बहुमंजिला इमारतें जो होती है, वहाँ पर जब ऊपर कुछ सामान पहुँचाना होता है, सीमेंट एंड ऑल, तो वहाँ पर पुले का यूज़ किया जाता है। तो इसका आंसर आप लिखेंगे first in construction, at construction site या फिर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स। बिल्डिंग को कंस्ट्रक्ट करते हैं जब जो मेसन होते हैं आपके या फिर जो वर्कर्स हैं, उस टाइम पर पुले को यूज़ किया जाता है। आपके स्कूल में फ्लैग जब हॉइस्ट किया जाता है तो आपने देखा होगा फ्लैग को नीचे बांध दिया जाता है, फिर रस्सी से खींचा जाता है, फ्लैग अपने आप ऊपर चला जाता है। तो फ्लैग का जो डंडा है उसमें आप ऊपर देखेंगे बहुत छोटा सा एक पुले लगा होता है राउंड, जिसके ऊपर से रस्सी गोल गोल घूम के फ्लैग ऊपर चला जाता है और जो रोप है वो नीचे आ जाती है। तो इसमें क्या लिखेंगे आप, फॉर लिफ्टिंग sorry for hoisting flag, flag को होइस्ट करने के लिए भी ये यूज़ की जाती है पुले। और for lifting heavy things, lifting heavy things, अगर आपने थिंग्स क्रेन्स देखी हो तो क्रेन्स में भी ऊपर जो है पुले लगा होता है आपका, जिससे कि वो चीज़ों को इजीली लिफ्ट कर सके। ओके, तो ये तीन चीज़ें हैं जिनके लिए पुले को यूज़ किया जाता है। With the help of a pulley try to lift, uh, various objects as shown in the picture. अब आप एक पुले अगर अरेंज कर सकते हैं स्कूल में तो उससे डिफरेंट चीज़ों को लिफ्ट करने की कोशिश करिए, तो आप डिफरेंस अपने आप फील करेंगे कि कितना आसान होता है चीज़ों को लिफ्ट करना with the help of pulley. Okay,
Cement bridge. We often need to go across some water bodies.
कई बार आपको कुछ स्मॉल वाटर बॉडीज़ को क्रॉस करना पड़ता है, कोई छोटी रिवर है या फिर लेक है या फिर कैनल है, सो we use bridges. उनको क्रॉस करने के लिए भी आप ब्रिज यूज़ करते हैं। और, अ, ये तो चलिए वाटर बॉडीज़ को क्रॉस करने के लिए, प्लस आपने देखा होगा कई बार रेलवे लाइन अगर कहीं पर है उसको क्रॉस करने के लिए भी ओवरहेड ब्रिजेस बनाए जाते हैं। कोई वैली है, रिवर है, रोड्स के ऊपर भी कोई बहुत बिजी रोड है तो भी एक ब्रिज बना दिया जाता है ताकि ट्रैफिक थोड़ा सा कम हो जाए। These are made up of cement. ये जो ब्रिजेस है ये सीमेंट के बनते हैं, brick and iron rods. Iron के आयरन रोड्स जो हैं आपके लोहे की रोड्स और ब्रिक्स ईंटों के बनते हैं। The bridge में ऑल्सो हैव स्टेप्स. इनमें स्टेप्स भी हो सकते हैं जिससे कि आप ऊपर चढ़ें, क्रॉस करें, उसके बाद फ्लैट होगा एंड then नीचे उतरने के लिए भी स्टेप्स होंगे, स्टेयर्स होंगी आपकी। Okay, now the question is how is this bridge different from bamboo bridge. ये जो ब्रिज है ये बैम्बू ब्रिज से कैसा, कैसे अलग है? तो ये जो ब्रिज है they are comparatively wide, थोड़े से चौड़े होते हैं। आपने देखा होगा बैम्बू ब्रिज में एक ही बच्चा एक बार में चल सकता है क्योंकि वो, अ, सिंगल या डबल, अ, बैम्बूज को ज्वाइन करके बनाया होता है चलने के लिए। वाइड होते हैं, स्ट्रॉन्ग होते हैं, उनसे ऑब्वियसली सीमेंट के बने हैं, आयरन है, वहाँ पर वो सिर्फ, अ, बैम्बू स्टिक से बनाए हुए हैं एंड ड्यूरेबल होते हैं, ज़्यादा ड्यूरेबिलिटी है इनकी, ये ज़्यादा लंबे टाइम तक चलते हैं। Okay, next, how many people do you think can cross the bridge at one time? कितने लोग लगता है आपको इस ब्रिज से क्रॉस कर सकते हैं? डिपेंड करता है कितना बड़ा ब्रिज है, अप टू हंड्रेड भी कर सकते हैं। I think approx twenty to thirty, ये जो ऊपर आपको ब्रिज बनाया बताया हुआ है इसको। You have seen how children use different kind of bridges. आपने देखा होगा बच्चे अलग अलग टाइप ऑफ ब्रिजेस कैसे यूज करते हैं to cross rivers and other uneven areas to reach school. चाहे उनको रिवर को क्रॉस करना है या फिर कुछ अनइवन एरियाज जो है, उबड़ खाबड़ कोई एरिया है उसको क्रॉस करने के लिए वो ब्रिज यूज करते हैं। If you had a chance, अगर आपको कभी चांस मिले, which bridge would you like to use and why? अब आप कौन सा करना चाहेंगे आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप कहें कि मैं बैम्बू ब्रिज करना चाहूँगा क्योंकि मुझे एडवेंचरस चीज़ें करना बहुत पसंद है, वो आप वो भी लिख सकते हैं। या फिर आप कहें मैं सीमेंट ब्रिज यूज़ करना चाहूँगा क्योंकि ये सेफ है, है ना, और ईजी टू क्रॉस है।
जैसा भी आप इसका आंसर लिखना चाहें वैसे आप लिख सकते हैं। Okay, next, do you have to cross any bridge on the way to your school? क्या आप जब स्कूल जाते हैं आपको कोई ब्रिज क्रॉस करना पड़ता है? करना पड़ता है तो येस लिखेंगे। If yes तो वो ब्रिज कैसा है उसकी पिक्चर आपको ड्रॉ करनी है। Find out from your grandparents what kind of bridges were there when they were young. अपने ग्रैंड पेरेंट्स से बात करिए, वो आपको बताएंगे कि जब वो छोटे थे तब उनके टाइम पर कैसे ब्रिजेस होते थे। अभी तो आपके टाइम पे सीमेंट ब्रिक से बनते हैं, लेकिन अगर आप बात करेंगे उनसे तो वो बताएंगे कि उस टाइम पर जो ब्रिजेस थे वो वुड से, लकड़ी से या फिर बैम्बू से बनाए जाते थे। Okay, next, is there any bridge near your house? क्या आपके घर के आसपास कोई कोई ब्रिज है? Find out more about the bridge. उसके बारे में आपको बताना है कि वो ब्रिज किसी वाटर बॉडी के ऊपर है, रोड के ऊपर है, दो माउंटेन्स के बीच में या फिर कहीं और है। तो ये तो आपको खुद करना होगा क्योंकि आपके आसपास के बारे में आपसे पूछा हुआ है कि ब्रिज कैसा है, कहाँ पर है, कौन-कौन उस ब्रिज को यूज़ करता है, क्या उस ब्रिज, वो ब्रिज पुराना है या फिर नया है, उसमें कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ है, वो कुछ आप लिखेंगे। उसकी पिक्चर आपको ड्रॉ करनी है अपनी नोटबुक में और उसके ऊपर अगर जो भी ट्रेन जा रही है ब्रिज के ऊपर से, व्हीकल जा रहा है, एनिमल्स कौन-कौन क्रॉस कर रहा है वो भी आपको लिखना है। Imagine what difficulties there would be bridges were not there. अगर ब्रिजेस ना होते, होते ही ना, तो क्या-क्या डिफिकल्टीज आपको फेस करनी पड़ती। सबसे पहले तो we have to use boat और something, use boat to cross water bodies. आपको अगर वाटर बॉडी को क्रॉस करना है तो या तो आप उसमें पूरा, क्योंकि जैसा कि वहाँ पर बताया गया फर्स्ट उसमें आसाम में कि नी हाइट तक आपका पानी है, घुटनों तक पानी है, तो आपको चल के ही जाना पड़ता है। अगर ज़्यादा पानी है तो आप बोट वगैरह यूज़ करते हैं। कहीं पर अनइवन एरिया है, जैसे कि लद्दाख में आपको ट्रॉली बताई गई थी, या फिर ब्रिज है, मान लीजिए कि नीचे रेलवे क्रॉसिंग है, उसको क्रॉस करने के लिए ब्रिज बनाया गया है। अगर वो ब्रिज ना होता तो क्या होता, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जाम बहुत ज़्यादा हो जाता, क्योंकि सभी लोगों को वेट करना पड़ता कि रेलवे रे, ट्रेन जो है वो कब पास होगी, उसके बाद ही आप क्रॉस कर पाएंगे। अदरवाइज अभी क्या होता है, अगर ट्रेन यहाँ से जा रही है, उसके ऊपर से ब्रिज है, तो ट्रेन आए जाए उससे डजेंट मैटर, आप पूरे उसको जो रोड है उसको क्रॉस कर सकते हैं ब्रिज के ऊपर से। बट अगर आपको यहीं से ही क्रॉस करना है, आपने रेलवे क्रॉसिंग्स देखी होगी, तो उसको बंद कर दिया जाता है ट्रेन के आने से पहले, तो सभी को वेट करना पड़ता और ट्रैफिक जाम बहुत ज़्यादा हो जाता। तो ये आप लिख सकते हैं कि ट्रैफिक जाम भी एक प्रॉब्लम हो सकती है। ओके, ये थोड़ी सी दो ही पॉइंट इसमें बनेंगे। Let us find out some other ways by which children go to school. अब कुछ और तरीके देखते हैं जिनसे बच्चे स्कूल जाते हैं। नेक्स्ट is वल्लम। ये आपके लिए थोड़ा न्यू होगा। In some parts of Kerala, vallam कहाँ यूज होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Vallam, vallam is used in Kerala. Kerala के कुछ पार्ट्स में we use अ वल्लम, हम एक वल्लम यूज करते हैं। वल्लम एक स्मॉल वुडन बोट होती है, छोटी सी लकड़ी की बोट होती है, टू रीच स्कूल, स्कूल जाने के लिए केरला के बच्चे। ये देखिए छोटी सी लकड़ी की बोट और इसको कहते हैं वल्लम।
Have you seen any kind of boat? क्या आपने कभी कोई बोट देखी है? देखी है तो यस लिखेंगे, otherwise no. Can you think of other ways by which we can travel on water? क्या कुछ और तरीके हो सकते हैं जिससे आप वाटर में ट्रैवल कर सकते हैं? यस, ऑब्वियसली बोट के अलावा शिप्स होते हैं, स्टीमर्स होते हैं एंड मोटर बोट्स भी होती है। यहाँ पर तो वल्लम आपको दी हुई है जो कि हाथ से चलाई जाती है। नेक्स्ट इज कैमल कार्ट, इसके बारे में पढ़ते हैं। कैमल कार्ट कहाँ मिलते हैं? राजस्थान में। कैमल वैसे भी आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा होगा, शिप ऑफ डेजर्ट इसको कहा जाता है क्योंकि ये डेजर्ट में बहुत अच्छे से चल सकता है। इसके पास बहुत सारे ऐसे नेचर ने ही इसको चीज़ें दी है जिससे कि ये उस कंडीशन में अपने आप को अडेप्ट कर सकता है। जैसे कि इसके पैर जो हैं वो पैडेड होते हैं, जो रेत है वहाँ पर गर्म वो बर्न नहीं करती इसको, बहुत लंबे पैर होते हैं तो ऊपर तक इसको गर्मी फील नहीं होती है, है ना। बहुत लंबे टाइम तक ये बिना पानी पिए रह सकता है। Okay, so we live in the desert. ये बच्चे बता रहे हैं कि हम डेजर्टिक एरिया में रहते हैं। There is sand all around, चारों तरफ रेत ही रेत है। It gets very hot in the day, दिन में रेत बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है। We ride in a camel cart to reach school, हम स्कूल जाने के लिए कैमल कार्ट को यूज़ करते हैं। तो राजस्थान में बच्चे स्कूल कैसे जाते हैं? With the help of camel cart. Have you ever sat in a camel cart और हॉर्स कैरेज? क्या आप कभी किसी टोंगा या फिर कैमल कार्ट में बैठे हैं जिसको कि आप ऊँट गाड़ी या फिर घोड़ा गाड़ी कहते हैं? बैठे हैं तो यस लिखेंगे। कहाँ पर बैठे हैं आप? कभी गाँव गए हैं या फिर जहाँ भी आप गए हैं, आप जहाँ पर बैठे हैं वो आप लिख सकते हैं। Did you climb on it yourself? क्या आपने गाड़ी पे बैठने के लिए आप खुद ही जंप करके बैठ के क्लाइंब कर लिया आपने या फिर किसी ने आपकी हेल्प की? This you have to write yourself, आपके लिए क्वेश्चन है। How did you feel riding in a cart? कैसा आपको लगा जब आप कार्ट में राइड कर रहे थे? तो ऑब्वियसली बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं, आप लिख सकते हैं I enjoyed very much. Okay, also share your experience in the class. Class में आप अपने एक्सपीरियंस भी बता सकते हैं कि ऐसे हुआ, मैं कैसे बैठा and all. Next is bullock cart. We ride in our bullock cart. Bullock cart बोलते हैं बैलगाड़ी को। हम बुलक कार्ट में राइड करते हैं, going slowly through the green fields. चारों तरफ हरी घास, हरे खेत हैं, उनसे आराम से उनके बीच से जाते हुए। If it is too sunny और रेनिंग, या तो बारिश हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा गर्मी है, वी यूज़ आर अम्ब्रेलाज, हम अपने अम्ब्रेलाज यूज़ करते हैं। और ऐसा कहाँ पर होता है? प्लेन एरिया के जो विलेजेस हैं, गांव जो होते हैं, वहाँ पर बच्चे कैसे स्कूल जाते हैं? बुलक कार्ट से। Do you have bullock carts where you live? जहाँ पर आप रहते हैं क्या वहाँ पर बुलक कार्ट्स हैं? है तो आप यस लिखेंगे, नहीं अगर है तो नो भी लिख सकते हैं। Does it have a roof? अच्छा, बुलक कार्ट जो है बहुत कम पे आपको रूफ मिलेगी, जनरली नहीं देखने को मिलेगी, so answer will be no. अगर आपने देखी हो बुलक कार्ट आपके यहाँ पर होती है रूफ, तो आप यस भी लिख सकते हैं, डिपेंड करता है। What kind of wheels do they have? उनके व्हील्स कैसे होते हैं? व्हील्स बने होते हैं वुड के और जिनमें कि आयरन रिम्स होती हैं, with iron rims. Make a drawing of the cart in your notebook. उस कार्ट की आपको आपके नोटबुक में ड्राइंग बनानी है। सो दैट्स ऑल। अभी जो बाकी टॉपिक्स हैं वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। होपफुली जितना आपको बताया गया इतना आपको समझ में आ गया होगा। So thank you so much for watching.